Hello this is Shankar and you watching Campus News. दोस्तों, दिल्ली विश्वविद्यालय के स्कूल ऑफ लर्निंग के फोर्थ सेमेस्टर और सिक्स सेमेस्टर का जो है ऑफलाइन मोड में आपका एग्जाम जो है कैसे लिया जाएगा, आज हम ये बताने वाले हैं। साथ में आपको एग्जाम देते समय जो है किन किन बातों का ध्यान रखना है, साथ में आपको जो है एग्जाम के सेंटर पे जो है आपके पास में जो है कौन कौन सा इंपॉर्टेंट Documents होना चाहिए, साथ में जो है आपको अपना आंसर शीट जो है कैसे लिखना है, तो पूरे डिटेल में आज हम यही समझाने वाले हैं। बाकी अगर आप चैनल पर नए हो, चैनल को Subscribe कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस करके All का बटन दबा लीजिएगा ताकि DUSOL से रिलेटेड सारा अपडेट हमारे चैनल पर आपको मिलता रहे। तो दोस्तों, काफ़ी लंबे इंतजार के बाद जो है अब दिल्ली विश्वविद्यालय के स्कूल ऑफ लर्निंग के जो है ऑफलाइन मोड में जो है एग्जाम स्टार्ट हो चुके हैं। हालाँकि इससे पहले जो है चाहे वो फोर्थ सेमेस्टर का हो या फिर जो है सिक्स सेमेस्टर का जो है ऑफलाइन मोड में जो है एग्जाम नहीं दिया था SOL के छात्रों ने, तो इसी को लेके बहुत सारे छात्र जो है कंफ्यूज हो रहे थे और बार-बार कमेंट करके हमसे यही पूछ रहे थे कि हमारा एग्जाम जो है कैसे लिया जाएगा और कैसे हमें एग्जाम देना है। तो इस पर आप जो है एक अच्छे से वीडियो बनाएँ और पूरे डिटेल में जो है हमें समझाएँ। तो दोस्तों, वीडियो अंत तक जरूर देख लीजिएगा। बाकी अगर अभी तक आपने हमें Instagram पे फॉलो नहीं किया है तो वहाँ पे भी जो है ज़रूर कर लीजिएगा, ताकि SOL से रिलेटेड कोई डाउट्स है, कोई सवाल है तो कभी भी जो है आप वहाँ पे जो है हमें फॉलो करके जो है पूछ सकते हो डायरेक्ट, जिसका लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में जो है मिल जाएगा, तो वहाँ पे जाके ज़रूर फॉलो कर लीजिएगा। तो दोस्तों, अब जो हम वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, ये एग्जाम जो है आपका ऑफलाइन मोड में ही जो है लिया जाएगा और आपके एडमिट कार्ड में जो है आपका सेंटर जो है अलॉट कर दिया गया है। जिस भी सेंटर पे आपका जो है एग्जाम लिया जाएगा उसमें जो है आपको जो है मेरा सजेशन यही है कि एक, एक दिन पहले जो है आप जाके उस सेंटर पे जो है विजिट कर ले, ताकि आपको जो है पता चल जाएगा कि ये सेंटर जो है इस जगह पे है। तो आपका एग्जाम के जिस, जिस जिस भी समय में आपका एग्जाम होगा उससे लगभग आधा घंटा पहले जो है वहाँ पे पहुँच करके रहें। बहुत सारे स्टूडेंट ये करते हैं कि आपको जो है सेंटर पता नहीं होता है और डायरेक्ट जो है एग्जाम के दिन जाते हैं, जिसके कारण जो है उन्हें सेंटर पता ना होने के कारण जो है एग्जाम में जो है लेट हो जाता है। तो इसलिए मेरा सजेशन यही है कि एक दिन पहले ही आप जो है अपना सेंटर जो है जाके वहाँ पे जो है पता चल पता कर लें। उसके बाद जो है आपको एग्जाम के लिए जो है जिस भी सेंटर पे आपका एग्जाम होगा उसके लिए आपको जो है अपना एडमिट कार्ड साथ में ले जाना है, साथ में आपका अपना जो है आधार कार्ड भी जो है ज़रूर ले जाएँ और साथ में जो है आपका आईडी कार्ड। ये तीनों चीज़ जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपके पास में होना चाहिए। अगर आपका जो है एडमिट कार्ड खो भी जाता है तो आपको जो है आधार कार्ड और अगर आपका जो है आईडी कार्ड होता है तो इसके इसके साथ में भी जो है आप एग्ज़ाम दे सकते हैं। बाकी अगर आपका जो है एडमिट कार्ड जो है ज़रूर होना चाहिए अगर आपके पास में है तो, वरना जो है इसके बिना जो है आपको एग्ज़ाम नहीं देना दिया जाएगा। तो ये जो है ज़रूर ले जाए अपने साथ में, जिस जिस दिन आपको एग्ज़ाम देना है उस दिन हर एक दिन जो है आपको ले जाना है। बाकी एग्ज़ाम जो है आपका जो है एग्ज़ाम से आधा घंटा पहले जो है अपने सेंटर, जिस भी सेंटर पे आपका जो है सेंटर है वहाँ पे आधा घंटा पहले जो है पहुँच जाए। लगभग जो है पंद्रह बीस मिनट पहले जो है आपको अलॉट कर दिया जाता है सेंटर पे। उसके बाद जो है आप वहाँ पे जाएंगे और आपको जो क्लासेस है वहाँ पे आपका लिस्ट लगा लगा हुआ रहता है। जिस भी लिस्ट में आपका जो है रोल नंबर के अकॉर्डिंग जो है आपको क्लासेस दिया होता है उस क्लासेस में जाके आपको जो है बैठ जाना है। वहीं पे आपका जो है आंसर शीट का जो है कॉपी जो है आपको दिया जाएगा और वहीं पे जो है आपको जो है क्वेश्चन पेपर भी जो है दिया जाएगा और उसके बाद जो है आपको अपना एग्ज़ाम जो है लिखना है। एग्ज़ाम जो है लगभग साढ़े तीन घंटे का लिया जाएगा, क्योंकि आधा घंटा आपको जो है एक्स्ट्रा दिया जा रहा है। तो आपको जो है साढ़े तीन घंटे के अंदर जो है आपको जो है अपना आंसर शीट जो है लिखना है। बाकी यही है कि आपको जो है एग्ज़ाम के आंसर शीट पे जो है सबसे पहले तो आपको जो है डिटेल फिलअप करना है, जिसमें आपको जो है अपना नाम, roll number, exam roll number, साथ में जो है एसओएल रोल नंबर और साथ में जो है जो सब्जेक्ट का आप एग्ज़ाम दे रहे हैं उस सब्जेक्ट का कोड और सब्जेक्ट, ये सब जो है साथ में डेट, ये सब जो है आपको पहले डिटेल में जो है सबसे ऊपर में लिखना होगा। उसके बाद जो है आपको आंसर शीट जो है लिखना है। तो ये सब चीज़ जो है आपको जो है डिटेल जो है आपको ध्यान रखना है। उसके बाद जो है आपको अपना आंसर शीट जो है लिखना स्टार्ट कर देना है। लगभग चार से पाँच क्वेश्चन का आंसर आपको जो है देना होता है और हर एक क्वेश्चन का आंसर जो है आपको जो है लगभग जो शब्द दिया होता है 500 शब्द में अगर आपको बोला जा रहा है तो 500 शब्द में, 150 शब्द में आपको अगर आप बोला जा रहा है तो आपको 150 शब्द में ही जो है आपको अपना आंसर शीट जो है देना है। तो ये जो है ज़रूर ध्यान रखना है। बाकी आपको जो है अच्छे से आपको साफ़ सुथरी राइटिंग में जो है एग्जाम दे, आसानी से दे एग्जाम, घबराने वाली कोई भी बात नहीं है। आप अच्छे से लिखोगे तो आपको जो है अच्छा नंबर भी जो है मिल पाएगा। बाकी जो है चीटिंग नहीं होते, ये जो है ज़रूर ध्यान रखिएगा। अगर आप चीटिंग कर भी रहे हैं और अगर आपको जो है पकड़े जाते हैं तो आपको जो है एक तो एग्ज़ाम कैंसिल कर दिया जाएगा और साथ में एग्ज़ाम जब आपका रिजल्ट डिक्लेयर किया जाएगा तो उस सब्जेक्ट में, जिस भी सब्जेक्ट में आप जो है चीटिंग कर रहे हैं उसमें जो है आपका जो है ईयर दे दिया जाएगा, जिसका एग्ज़ाम जो है आपको रिजल्ट भी हो सकता है कि आपको जो है जल्द से जल्द डिक्लेयर नहीं किया जाएगा। तो इसका जो है ज़रूर ध्यान रखिएगा। उसमें उसके बाद जो है आपसे एक जो है फॉर्म फिलअप करवाया जाएगा, आपके पेरेंट्स से जो है सिग्नेचर करवाया जाएगा, तभी जो है आपको अलाउड किया जाएगा। तो ये जो है ज़रूर ध्यान रखिएगा। आप जो है पढ़ के जाए, हालांकि जो है एसओएल की तरफ से जो है नहीं पढ़ाया गया है, ना तो ठीक से क्लासेस दिया गया है और ना ही जो है आपको स्टडी मटेरियल जो है प्रिंटेड जो है उपलब्ध करवाया गया है। तो ऐसे में जो है जाहिर सी बात है कि बहुत सारे छात्र जो है चीटिंग करेंगे, तो इसमें जो है कोई भी दिक्कत नहीं है, लेकिन आप जो है ध्यान से करिएगा जो भी चीज़ करिएगा और अच्छे से एग्जाम दीजिएगा। बाकी बेस्ट ऑफ लक है। बाकी और भी कोई सवाल है तो आप हमें कमेंट करके या फिर डायरेक्ट जो है Instagram पे फॉलो करके भी जो है पूछ सकते हो, जिसका लिंक जो आपको डिस्क्रिप्शन में जो है मिल जाएगा। तो वहाँ पे कभी भी जो है आप जो है पूछ सकते हो। तो अच्छे से एग्जाम दे। बाकी और भी कोई सवाल है तो आप हमें कमेंट करके भी जो है बता सकते हो। बाकी आज के इस वीडियो में इतना ही। बाकी शुक्रिया, धन्यवाद।